Very very good evening to all of you. तो डियर स्टूडेंट, लास्ट क्लासेस पे हमने continuous series का कंप्लीट इंट्रोडक्शन को समझ लिया था। अब हम continuous series पे क्वेश्चंस किस तरीके से आएंगे और उसको कैसे अटेम्प्ट करना है, आज की क्लास में हम इस पे बात करेंगे। देखिए, अगर आप मीन कैलकुलेट कर रहे हैं और continuous series आपके पास में है, तो continuous series में आपके पास में एक्सक्लूसिव भी हो सकता है, इंक्लूसिव सीरीज भी हो सकता है, लेस देन, मोर देन और मिड वैल्यू। तो आपके सामने कोई सा भी सीरीज हो, एक बात ध्यान रखिएगा कि आपको मैंने पहले ही स्टार बनाया था कि आपको किस फॉर्मेट में चाहिए, आपको वो एक्सक्लूसिव फॉर्मेट पे चाहिए चाहिए। बहुत अच्छी बात अगर आपको एक्सक्लूसिव सीरीज दे दिया उसने कंटिन्यूस में से, नहीं देगा, अगर इंक्लूसिव दे देगा तो पहले आपको उसको एक्सक्लूसिव में कन्वर्ट करना पड़ेगा, लेस देन दे देगा फिर भी उसको आपको एक्सक्लूसिव में कन्वर्ट करना पड़ेगा, मोर देन दे देगा उसको भी आपको एक्सक्लूसिव में कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो इस तरीके से आपको एक्सक्लूसिव सीरीज चाहिए मीन निकालने के लिए, मैं कह रहा हूं। और जब आपके पास में एक्सक्लूसिव सीरीज आ गया तो अब आपको यहां पर एक्सक्लूसिव सीरीज को मिड वैल्यू में ट्रांसफर करना पड़ेगा, और उसके बाद का प्रोसेस आपका सेम जैसे डिस्क्रीट सीरीज का चला था वही आपका प्रोसेस आगे कंटिन्यू हो जाएगा। एक क्वेश्चन मैं करके दिखा देता हूं तीनों मेथड से। देखिए, जैसे आप इस क्वेश्चन को देखें, यहां पर अगर आप देखते हैं कि आपके पास में continuous series है, क्योंकि डेटा आपके पास में एक रेंज में है, डेटा क्या आपके पास में एक रेंज में है। यहां देखेंगे तो आपको इसका एक मिड वैल्यू बनाना पड़ेगा, मेथड अगर आपके पास में डायरेक्ट है। हाँ जी, देखिए सबसे पहला काम क्या करना पड़ेगा आपको, एक मिड वैल्यू बनाना पड़ेगा। मिड वैल्यू क्यों? क्योंकि आपको ये मालूम है कि 10 स्टूडेंट के मार्क्स 0 से 10 के बिटवीन है, लेकिन एग्जैक्टली इनके मार्क्स क्या हैं, क्योंकि एवरेज कैलकुलेट करने के लिए, मीन कैलकुलेट करने के लिए आपको डेटा को कलेक्ट करना पड़ता है, उस डेटा को इक्वली इक्वली शेयर करना पड़ता है। तो डेटा का सम कैसे करोगे जब आपका एब्सोल्यूट डेटा ही नहीं मालूम, बस आपको इतना मालूम है कि 10 स्टूडेंट के मार्क्स 0 से 10 के बिटवीन है, बट क्या मार्क्स है वही नहीं मालूम, तो उसका सम कैसे करोगे। इसलिए हम यहाँ पे इनके मार्क्स को लीस्ट मानना भी सही नहीं रहेगा और हाईएस्ट मानना भी सही नहीं रहेगा, तो हम ऑन एन एवरेज मान लेते हैं इसके मिड वैल्यू। तो इसका मिड वैल्यू लेंगे तो 10 स्टूडेंट के मार्क्स को कंसीडर किया जाएगा 5। अब जरूरी नहीं कि उनके सभी के 5 आए, मैं मानता हूं, बट किसी के अगर 9 आ गए, किसी के 1 आ गए, तो 9 वाले को अगर मैंने 5 कंसीडर कर लिया और एक वाले को भी मैंने 5 कंसीडर कर लिया, तो वहां से 4 कम लिया, जहां 4 ज्यादा लिया, तो सब में कोई फर्क नहीं पड़ेगा और 19-20 का फर्क आ सकता है, बट एवरेज एक एस्टिमेशन लेने के लिए ये होता है।
तो फाइव, और यहाँ पर आपको पता है कि टेन टेन का गैप चल रहा है, तो बस अब आप टेन टेन का गैप देते रहिए। Fifteen, twenty five, thirty five, forty five और फिफ्टी फाइव, ये आपका एम हो गया। अब आपका यहाँ पर मार्क्स का एक्स कॉलम का कोई भी यहाँ पर रोल नहीं है। मान के चलिए आपका जो एम है वही आपके लिए एक्स है। एक दिमाग में सोच के चलिए, बस एक बार आप सोच के चलिए कि जो आपका एम है वही आपके लिए क्या है, एक्स है माइंड में, बट बोलते हैं एम एम इसको क्योंकि मिड वैल्यू है। अब यहाँ पर डिपेंड करता है मेथड कौन सा है, तो अब बच्चे बताएँ जरा मेथड कौन सा है, direct method. तो direct method में इंपॉर्टेंस किस चीज तक रहता है, वो सिर्फ एक्स तक ही रहता है, वो आगे नहीं जाता है। आगे जब जाता है शॉर्ट डी आता है तो शॉर्टकट मेथड बन जाता है, और डी डैश जाता है तो वो step deviation method बन जाता है। हम कर रहे हैं direct method, तो direct method में हम कहाँ पे रुक जाएंगे, हम direct method में यहाँ रुक जाएंगे आपके एक्स पर ही, तो यहाँ पर एक्स को ही हम एम कहते हैं। दूसरी बात मैंने आपको कहा था कभी भी फ्रीक्वेंसी आ जाए मीन में तो ऑलवेज फ्रीक्वेंसी का सम तो होगा ही, चाहे सीरीज कोई सा भी हो। तो फ्रीक्वेंसी का आप सम करेंगे पहले, समीशन ऑफ एफ, तो आपके पास में जीरो और नाइन, नौ पाँच चौदह और बीस, दो तीन, तीन और दो पाँच, पाँच और तीन आठ, आठ और एक नौ और एक दस, तो ये क्या हो गया हमारे पास में हंड्रेड हो गया समीशन एफ। अब आपको पता है कि एफ का सम हमेशा होगा और एक एफ जब भी आएगा साथ में मल्टीप्लाई आएगा, तो मल्टीप्लाई किसको करेगा, डिपेंड करता है सीरीज कौन सा है। सीरीज है डायरेक्ट एक्स की इंपॉर्टेंस होती है, यहाँ पे एक्स के पर एम है तो यहाँ पर एफ एम होगा, फ्रीक्वेंसी में आपका एफ एम होगा। ऑलरेडी डिस्क्रीट सीरीज आप समझ चुके हैं तो मुश्किल नहीं होनी चाहिए। तो करेंगे आप यहाँ पर कैलकुलेटर ले लेते हैं हम अपना। बच्चे ये ब्लर समझ में नहीं आ रहा कि इसमें क्या प्रॉब्लम आ रही है आपकी, या एक साथ दो क्लास चल रही है तब ये ब्लर हो रही है, बाकी क्लासेस में ब्लर नहीं हो रही है। अभी भी कोई दूसरी क्लास चल रही होगी सेम एप्लीकेशन पे, अभी भी आ रही है बेटा ब्लर। कोई नहीं, मैं रिकॉर्डेड क्लासेस शेयर कर रहा हूँ अभी, ऐसे तो मजा खराब हो जाएगा ब्लर में कब तक देखोगे। यहाँ क्या आएगा आपके पास है फिफ्टी, एक सौ पैंतीस, ये तो करने की जरूरत भी नहीं है, छः सौ पच्चीस, नब्बे, एक सौ पाँच, फोर्टी फाइव इंटू सिक्सटी, सात सौ बीस, पाँच सौ पचास एफ एम। अब समीशन क्या करोगे आप, F M, summation F M करेंगे आप, fifty plus one thirty five plus six two five plus one zero five zero plus seven two zero plus five five zero plus इकतीस सौ तीस। अब आप मीन कैलकुलेट कर रहे हैं तो मीन में हमेशा ऊपर रखते हैं जिसको एफ मल्टीप्लाई करता है, तो समीशन आता है हमेशा एफ एम का आएगा और समीशन एफ तो आपका आएगा ही आएगा, कुछ लिया नहीं जो वापस देने की जरूरत पड़ेगी। तो समीशन एफ एम क्या आपके पास में इकतीस सौ तीस और समीशन एफ आपके पास में हंड्रेड, तो आपका रिजल्ट आ गया थर्टी वन पॉइंट थ्री। क्लियर है बच्चे? तो ये आपका कंटिन्यूस सीरीज है। हाँ जी बच्चे, नेक्स्ट क्वेश्चन देखें। अब आपके पास में सीरीज कौन सा आ गया, शॉर्टकट मेथड। तो शॉर्टकट मेथड में इंपॉर्टेंस किसकी थी, डी की। तो यहाँ पे एक कॉलम डी का आ जाएगा और यहाँ पर एफ मल्टीप्लाई किसको करेगा, यहाँ पे लाइन बनाने में भी टाइम कंज्यूम होता है तो मैं नेक्स्ट क्लास में बनवा के लाऊंगा इसको। हाँ जी देखिए जरा, अब देखिए बच्चे हमारे पास में वही सेम प्रॉब्लम है कि डेटा एक रेंज में है, तो हमें डेटा को सबसे पहले मिड वैल्यू में ट्रांसफर करना पड़ेगा और मिड वैल्यू में सिर्फ एक्सक्लूसिव सीरीज का डेटा ट्रांसफर करते हैं हम। तो ये हमारा एक्सक्लूसिव सीरीज है, बिल्कुल है, तो मिड वैल्यू में ट्रांसफर करेंगे सेम। जीरो टेन का मिड वैल्यू है फाइव, टेन और ट्वेंटी का मिड वैल्यू है फिफ्टीन, ट्वेंटी थर्टी का मिड वैल्यू है ट्वेंटी फाइव। बस आप टेन टेन का गैप देते चलिए, thirty five, forty five, fifty five, M हो गया। और एम के बाद मेरे पास में यहाँ पर आ गया, अब डी आएगा। क्लियर है बच्चे? डी कैसे, जैसे एक्स से बनाते थे ना, शॉर्टकट मेथड है, तो इंपॉर्टेंस किसकी रहेगी, डी की रहेगी। और डी किस तरीके से आप कैलकुलेट करेंगे, आप डी पहले एक्स में से कोई एक डेटा अज्यूम करके उसको माइनस कर सकते थे, वो कोई भी हो सकता है, चाहे इसकी एक सीरीज इसमें से हो या इसके बाहर का भी हो। तो आपके पास में डेटा शॉर्ट हो जाता था, जिसको हम डी बोलते थे। तो यहाँ पर भी वही काम करना है आपको, एफ में से मत करने लग जाना बच्चे, कई बार गलती कर बैठते हैं। आपको डेटा शॉर्ट करना है तो डेटा में से करोगे ना, डेटा आपका मिड वैल्यू है। तो यहाँ पर आप एम में से माइनस कर दो, कोई भी डेटा आप ले लीजिए, ट्वेंटी फाइव ले लीजिए, चलिए तो ट्वेंटी फाइव तो minus twenty, minus ten, zero, ten और twenty, thirty five, forty five, fifty five, thirty. तो माइनस दस, माइनस दस, माइनस बीस, प्लस बीस खत्म हो गया। तो ये समीशन क्या बचा आपके पास में, समीशन सॉरी डी थर्टी रहे। क्लियर है, समझ में आया आपको? डी आ गया। इंपॉर्टेंस एफ का तो सम होगा ही होगा बच्चे, नो डाउट, एफ का सम होगा, समीशन एफ आपका हंड्रेड रहेगा। अब एफ यहाँ मल्टीप्लाई किसको करेगा, सीरीज का नाम, मेथड का नाम क्या है, शॉर्टकट। इंपॉर्टेंस इसकी है डी की, तो यहाँ एफ मल्टीप्लाई करने जाएगा डी को, एफ डी, एफ हमेशा मल्टीप्लाई करता है जब भी एफ आएगा तो, तो एफ डी सॉल्व करते हैं यहाँ पे, ten into minus twenty minus two hundred, nine into ten minus nine hundred, sorry minus ninety, twenty five zero, thirty into three hundred, sixteen into three twenty, दस इंटू तीस तीन सौ। सॉल्व करेंगे तो पहले सेम साइन प्लस कर लो, तो ये दो सौ नब्बे हो जाएगा ना, माइनस दो सौ नब्बे, या पहले प्लस वाले पकड़ लो, तीन सौ, छः सौ, नौ सौ बीस प्लस, और माइनस वाले को भी जोड़ लो दो सौ नब्बे, तो आपके पास में जीरो, बारह में से नौ हो गया तीन, आठ में से दो हो गया छः, छः सौ तीस। क्लियर है बच्चे? समीशन एफ डी। अब यहां पर आपके पास में मीन के लिए जो फॉर्मूला अप्लाई करेंगे, मीन इक्वल्स टू आपका समीशन किसका हुआ, एक तो एफ ने इसको मल्टीप्लाई करा एफ डी का और एक समीशन एफ का, बट जो चीज निकाला है वापस देना पड़ेगा आपको, तो ए प्लस करना पड़ेगा, और ए की वैल्यू क्या है ट्वेंटी फाइव, समीशन एफ डी की वैल्यू क्या है आपके पास में सिक्स थर्टी, और समीशन एफ की वैल्यू क्या है आपके पास में हंड्रेड। क्लियर है बच्चे? सॉल्व करेंगे, X bar equals to A, A क्या है twenty five plus six thirty upon hundred, तो X bar equals to twenty five plus six point three, X bar equals to पच्चीस सौ छः इकतीस पॉइंट तीन, और पहले देखिए क्या आंसर आया था आपका इकतीस पॉइंट तीन, तो आपका आंसर बिल्कुल सेम आएगा। ये समझ पाए बच्चे? तो डिस्क्रीट सीरीज जैसा ही है ना, बस आपको टैकल करना आना चाहिए। अब आगे देखते हैं, जैसे ये है आपके पास में। अब यहाँ देखेंगे, यहाँ मेथड का नाम क्या है। यहाँ मेथड का नाम बच्चे है step deviation method, और step deviation method में आपको पता है इंपॉर्टेंस डी डैश की रहती है। तो पहले आपको डी डैश का सफर तय करना है। कैसे? डी डैश क्या कहता है कि मैं डी को डिवाइड करके और छोटा करूंगा, तो डी को करेगा ना, तो डी तो चाहिए, डी कहां से आएगा? डेटा से, डेटा को में से कुछ सब्ट्रैक्ट करके। तो पहले आपके पास में जो डेटा आएगा, डेटा तो है ही नहीं वो रेंज में, तो पहले आप उसको मिड वैल्यू में ट्रांसफर करेंगे। मिड वैल्यू से फिर वो डेटा आपका उसमें से कुछ सब्ट्रैक्ट करके डी पर जाएंगे, फिर डी को डिवाइड करके डी डैश पे आएंगे। ये प्रोसेस फॉलो करना है। उसका पता है आपको एफ का सम तो होगा ही होगा, वो करेंगे। अब एफ मल्टीप्लाई करेगा जिसकी इंपॉर्टेंस है, डी डैश की इंपॉर्टेंस है, तो एफ डी डैश आ जाएगा। क्लियर है? अब जो चीज मल्टीप्लाई हुई उसका sum divided by sigma F, but वापस जाने के लिए सी से डिवाइड करता, सी से मल्टीप्लाई करोगे, वापस ए उसमें प्लस करोगे। तो इस तरीके से आप आपका अपने आंसर तक पहुंच पाओगे। करते हैं क्वेश्चन को। सबसे पहले आपको एक मिड वैल्यू भी निकालनी पड़ेगी, एक मिड वैल्यू, ठीक है। मिड वैल्यू के बाद आपका डी आएगा, डी के बाद डी डैश आएगा और डी डैश के बाद एफ डी डैश आएगा। ठीक है बच्चे, देखिए कैसे, पहले आप एम निकालेंगे, सेम प्रोसेस, फाइव और टेन का गैप दे, दे दीजिए, fifteen, twenty five, thirty five, forty five and fifty five. उसके बाद एम के बाद आप यहाँ पर कैलकुलेट करेंगे डी, और डी कैसे निकालेंगे, एम में से ए सब्ट्रैक्ट कर देंगे और ए ट्वेंटी फाइव कंसिडर कर लेते हैं, तो माइनस का twenty, minus ten, zero, ten, twenty and thirty. D, but D को मुझे डी डैश में कन्वर्ट करना है, तो डी डैश कैसे बनेगा, डी डिवाइडेड बाय सी। अब सी क्या लेंगे, सबके सब किससे डिवाइड हो रहे हैं देखो जरा, डेसिमल ना है ज़्यादा बेटर है, पाँच से हो रहे हैं सबके सब, आप दस से भी कर सकते हो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता आंसर, बट पाँच से कर लो कंफर्टेबल रहेगा। तो minus four, minus two, zero, two, five, six. Clear है बच्चे? तो ये क्या हो गया, डी डैश। अब मेरे पास में एम है, डी डैश है, तो हमारे पास में क्या आ गया, एम डी डैश। क्लियर है बच्चे? एम डी डैश नहीं, सॉरी, एफ हमेशा मल्टीप्लाई करेगा ना आपका, तो एफ डी डैश। अब एफ डी डैश लेंगे तो फ्रीक्वेंसी और डी डैश, तो ये माइनस का फोर्टी, माइनस का अट्ठारह। क्लियर है बच्चे? और यहां पर आपके पास में जीरो, डिवाइड करेंगे 60 और सॉरी मल्टीप्लाई करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे 80 और मल्टीप्लाई करेंगे 60। अब समीशन चाहिए आपको एफ डी डैश का, कैसे आएगा? पहले आप प्लस वाले पकड़ लो, तो 60 60 120 और 80 200, फिर आप माइनस वाले 58, अब डिवाइड करेंगे इसको, माइनस करेंगे तो 2 और आपके पास पे 9 में से 5 गया 4 और 1, 142 आपका आया। क्लियर है बच्चे? मीन कैलकुलेट कर रहे हैं, mean equals to A plus summation, पहले आप एफ डी डैश करेंगे, उसके बाद उसको समीशन एफ से डिवाइड करेंगे, सी से उसको मल्टीप्लाई करेंगे, फिर उसको ए वापस दे देंगे। क्लियर है ना? तो आपके पास में एक्स बार, आपके पास में यहाँ पर ए क्या है आपका, ए आपका 25 है। समीशन एफ डी डैश क्या है आपके पास में 142 है। समीशन एफ और आपका 100 है, एंड सी इक्वल्स टू क्या लिया आपने, 5 लिया, and X bar equals to A आपका 25 plus summation F D dash 142 upon 100 into 5। Solve करेंगे आप यहाँ पर X bar equals to 25 plus, ये सॉल्व करेंगे तो आपके पास में आ जाएगा 20, जीरो शिफ्ट कर देंगे ऊपर तो सात पॉइंट एक पाँच बत्तीस पॉइंट एक आ रहा है, ये तो कुछ गड़बड़ करा कि हम 9 में से 5 गया 4 1 one forty two, one forty two divided by hundred into five, हाँ सेवन पॉइंट वन आ रहा है, seven point one plus twenty five, thirty two point one, गड़बड़ करा है हमने। यहाँ 20 आएगा, यहीं से गड़बड़ हो चला है, बताते पहले यार, लगी रहा गड़बड़ चल रहा है। 20 और यहाँ पे आएगा फिर 4 और फिर यहाँ पर आएगा 64 और फिर यहाँ आएगा 60 60 एक सौ अस्सी, एक सौ चौरासी और 58, 12, 14 में से अब आएगा आपका आंसर, 14 में से 8 गया 6, 7 में से 5 गया 2 1, 126।
One twenty six and one twenty six. Clear है बच्चे? 6.3, तो एक्स बार इक्वल्स टू आपके पास में छः पाँच इकतीस पॉइंट तीन, ये आपका आंसर है। एक जगह थोड़ी सी मिस्टेक होगी, सारा गड़बड़ हो गया। क्लियर है, समझ गए? हाँ जी। Calculate mean from the following data. अब आपको देख रहे हैं कि टाइप थ्री में हमने क्या सीखा, continuous series, जिसमें मैंने आपको तीनों मेथड बता दिए। अब आपके पास में एक क्वेश्चन है कि आपको यहां पर भी मीन ही निकालना है और सीरीज भी आपके पास में कौन सी है, continuous series ही है, लेकिन लेस देन है। तो पहला स्टेप क्या है कि आपको पता है कि आपको सबसे पहले एक्सक्लूसिव का फॉर्मेट चाहिए, तो आप इस लेस देन को एक्सक्लूसिव में ट्रांसफर करोगे। उसके बाद फिर आप यहां से मिड वैल्यू निकालोगे, फिर प्रोसेस सेम चला जाएगा जिस भी मेथड से वो कह रहा है। वो आपकी इच्छा है, जब मेथड मेंशन नहीं है तो आप किसी मेथड से कर लो। मैं क्वेश्चन करके दिखा रहा हूं आपको। पहले आप इंटरवल में जाएंगे, चलिए उसके बाद मैं direct method ही अप्लाई कर, डायरेक्ट शॉर्टकट मेथड कर दें, कोई कोई सही मेथड कर लो। तो आप एक्सक्लूसिव में कैसे जाएंगे, फ्रीक्वेंसी तो ये रहेगी, फ्रीक्वेंसी में चेंज, हाँ फ्रीक्वेंसी भी चेंज होगा, सब कुछ चेंज होगा आपका। तो पहले मैं एक्सक्लूसिव में ट्रांसफर कर रहा हूं आपको। एक्स टेन है, लेस देन टेन, तो कितने कितने गैप चल रहा है इसमें, दस दस का गैप चल रहा है, तो दस माइनस कर दोगे तो क्या जाएगा, जीरो। अब आगे आपका दस का गैप लेके चलना है एक्सक्लूसिव के लिए, बीस, फिर बीस नोट करा, तीस, फिर तीस नोट करा आपने, चालीस, फिर चालीस नोट किया आपने, फिफ्टी, फिर फिफ्टी नोट किया आपने, सिक्सटी, फिर सिक्सटी नोट किया आपने, सेवेंटी, फिर सेवेंटी नोट किया आपने, एटी। क्लियर है बच्चे? ये आपके पास में एक्स आ गया। अब यहां से आपके, आपको अपनी फ्रीक्वेंसी को भी रेक्टिफाई करना है। मैं फ्रीक्वेंसी पे भी काम करना है। देखिए फ्रीक्वेंसी कैसे मूव करेंगे, तो सबसे पहले मैंने बताया क्या, पहला वाला एज इट इज लिख देना आपने चार, दूसरा वाला आ रहे हैं तो पहला माइनस कर दो इसमें से बारह, ये लॉजिक मैंने क्लियर कर दिया है। चालीस सोलह माइनस कर दो चौबीस, माइनस कर दो थर्टी सिक्स, माइनस कर दो बीस, माइनस कर दो सोलह, माइनस कर दो आठ और माइनस कर दो पाँच। क्लियर है बच्चे? अब यहाँ से आपको इस एक्सक्लूसिव का फॉर्मेट पे कन्वर्ट करना है, इसलिए मैंने डे वन सिखा दिया था आपको। क्लियर है बच्चे? कोई डाउट? अब आपको क्या करना है, इसको मिड वैल्यू में ट्रांसफर करना है, वो तो करना ही पड़ेगा मिड वैल्यू में आपको। तो गैप पाँच और दस का गैप है तो देते चले जाओ, पंद्रह, पच्चीस, पैंतीस, पैंतालीस, पचपन, पैंसठ और पिछहत्तर। क्लियर है बच्चे? अब यहां से आप कौन सा मेथड अप्लाई कर रहे हैं बताइए, कौन सा मेथड चाहते हैं आप? direct method चाहते हैं, कोई भी मेथड लगा लीजिए जो आपके लिए कैलकुलेटर है भैया, कुछ भी लगा लीजिए। एफ एम direct method लगा रहा हूं मैं। तो यहां पे सॉल्व करेंगे, फोर इंटू फाइव, ये तो यार ये क्या कैलकुलेटर कर रहा हूं, बीस, दस, तीस, एक सौ अस्सी, चौबीस इंटू पच्चीस, छः सौ पच्चीस माइनस एक सौ पच्चीस, छः सौ पच्चीस गुणा चौबीस, छः सौ ही होगा, हाँ छः सौ, पैंतीस गुणा छत्तीस, बारह सौ साठ, पैंतालीस गुणा बीस, नौ सौ, पचपन गुणा सोलह, आठ सौ अस्सी, पैंसठ गुणा आठ, पाँच सौ बीस, पचहत्तर गुणा पाँच, एफ एम है मेरे पास में। क्लियर है? तो समीशन एफ एम, बस एक्स बार निकालना है आपने। तो summation F M direct method है, समीशन एफ। अब आप एफ का सम करेंगे, summation F equals to four plus twelve plus twenty four plus thirty six plus twenty plus sixteen plus eight plus five, one twenty five. और एफ एम का sum twenty plus one eighty, six hundred, one two six zero, nine hundred, आठ सौ अस्सी, पाँच सौ बीस, फाइव, समीशन एफ एम।
Four seven three five. Clear है बच्चे? तो X bar equals to summation F M, तो क्या आया four seven three five. Summation F क्या हमारे पास में one twenty five, X bar equals to divided by one two five, thirty seven point eight eight, ये हमारा आंसर है। क्लियर है? कोई डाउट? क्लियर है? तो इसी तरीके से आपको आगे के क्वेश्चंस करने को मिलेंगे, जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हैं, given below the distribution of the marks obtained by the 140 student. तो टोटल आपके पास में गिवन है कि टोटल स्ट्रेंथ सिग्मा एफ 140 है। In an examination find the mean of the distribution. तो ये तो आपका इन, ये आपका इंक्लूसिव सीरीज हो गया। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको इसको एक्सक्लूसिव में ट्रांसफर करना है, और जब भी एक्सक्लूसिव में ट्रांसफर करते हैं तो फ्रीक्वेंसी पे कोई इंपैक्ट नहीं आता है। क्लियर है बच्चे? और उसके बाद फिर आप आगे प्रोसेस सेम आप करेंगे। तो क्वेश्चन टास्क में आपके आप इसको करेंगे। नेक्स्ट क्लासेस में फिर हम आगे इसी तरीके से बढ़ेंगे कि यहाँ पर क्लास इंटरवल आपके पास में है, कुछ इस तरह के क्वेश्चन हम लेंगे अब आगे। ये पहले पूरे टाइप्स करने हैं, उसके बाद मैं आपको फिर बताऊंगा कि एग्जाम में मीन का क्वेश्चन कैसा आया है पिछले तीन साल में, फिर वो प्रैक्टिस कर लेंगे, माइंड बिल्कुल क्लियर। फिर आएंगे मीडियन में, फिर एग्जाम में मीडियन का क्वेश्चन पूछा है तो कैसा पूछा है, लास्ट में चर्चा करेंगे इस बात पे। तो साथ के साथ ही हम प्रीवियस क्वेश्चन लेके चलेंगे। ऐसा नहीं कोर्स में खत्म करवा दूं और आप इंतजार करें सर आप टेन ईयर कब करवाओगे, नहीं, साथ साथ ही चलेगा जो चलेगा। क्लियर है? साथ साथ में आप अच्छे से उसको पकड़ पाएंगे टॉपिक को। एंड में फिर भूल जाते हैं आप कि मीन पता नहीं कब पढ़ा था, बीस पचास दिन पहले पढ़ा था, अब उससे रिलेट करके पढ़ा रहा हूँ मैं, टेन ईयर में सॉल्व करवा रहा हूँ, क्लिक नहीं करेगा दिमाग आपका।